वेलकम तो MBTalks जहरेदुन मैंने अपनी लाज वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा है कैसे आप अपने फोन में सेफ़ फोटो और वीडियो का बैक अप गूगल फोटो में कर सकते हैं गूगल फोटो में बैक अप क्रेट करने के कुछ अपनी बैटिसे सेमें में बैनेफिट आपने जो फोटो और वीडियो का बैक अप कर रहा है वो एकदम सेक्चियूर हो जाता हैं दूसरा benefit आप अपने फोन की storage को free रख सकते हैं इसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा और साथ ही i button में भी मिल जाएगा आज की वीडियो भी कुछ ऐसी ही होने वाली है जिसमें मैं बताऊंगा कैसे आप अपने ना सिर्फ photos और वीडियो का data बट important documents हो गए जैसे क Excel हो गया word हो गया या PDF files होगी जो आपके phone में saved है उसको आप Google Drive में किस तरीके से save कर सकते हैं इसलिए वीडियो में end तक बने रहे हैं चैनल में first time आए तो subscribe करें और bell icon प्रेस करना मत बूलिएगा तो चलिए शुरू करते हैं Google Drive में अपना backup create करने के लिए आपको अपने mobile में Google Drive app को install करना होगा यह आप आपको Android phones में pre-installed मिलती है iOS में आपको app store से install करनी पड़ेगी एक बार app आपके mobile में install हो जाए तो उसमें अपनी Gmail ID से login कर लिजेगा login करने के बाद इस तरीके से interface देखने को मिलेगा जैसे कि आप अभी मेरी screen में देख रहे हैं यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा प्लस पे प्लस में क्लिक करने के बाद क्लिक करना है upload पे upload पे क्लिक करेंगे तो एक recent list आ जाएगी यहाँ पर आपकी सारी photos and videos जो कि आपकी gallery म audio का तो यहाँ पर आप images select करेंगे तो वो सारे folders यहाँ पर show होंगे जिसमें आपकी photos यह कैसे कि इमेजिस सेव हैं ऐसा ही आप audios में वीडियो में भी देख सकते हैं और audio में भी देख सकते हैं यहाँ से आप किसी भी folder में जाके audio को upload कर सकते हैं हमने अपनी पिछली वीडिय या कोई भी document file होगी, उन सब का भी आप यहाँ पे backup create कर सकते हैं। Suppose कि जी आपने कोई PDF file इंटरनेट से download करिए, तो वो आपको यहाँ पे नीचे downloads का option है, इस पे आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आप सारी downloaded files को यहाँ पे search कर सकते हैं। इसके इलाबा, अगर आपको कोई PDF file या फिर कोई भी ऐसी file आपको WhatsApp पे आई है, जिसको आप यहाँ पे upload करके save करना चाते हैं, तो इसके लिए आपको जाना होगा file manager में। File manager में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे folders हैं, तो आपको यह पता होना चाहिए आपकी file किस medium से आई थी, जैसे कि यहाँ पे हमारे को telegram का option दिखता है, share it का option दिख रहा है, यहाँ नीचे WhatsApp का option दिख रहा है, उबन हमारे को Bluetooth मिल रहा है, और download का भी option दिख रहा ह जैसे कि मेरे पास कुछ files आये थी, PDF files, WhatsApp के थुरू, तो मैं open करते हैं, WhatsApp का folder, और यहाँ पे open करते हैं, media, फिर open करते हैं, WhatsApp documents, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, मेरे पास दो PDF files हैं, यहाँ पे हम एक file को select करते हैं, PDF file को और कर देते हैं, OK, OK करने के बाद यहाँ पे उस file की uploading शुरू हो जाएगी, notification बार में भी आपको दिखेगा कि यहाँ पे file upload हो रही है, तो इस तरीके से आप अपने photos, videos के इलावा और भी files, जैसे कि PDF file होगी, या कोई भी document file, या फिर कोई audio file, सब Google Drive में save कर सकते हैं, इसके इलावा आप अगर बहुत सारी files upload करते हैं, तो वो upload कर सकते हैं, या कह सकते हैं कि उन सबको folder to folder divide कर सकते हैं, उसके लिए आपको plus icon बेफिर से जाने हैं, और यहाँ पे एक folder है, जो option है, उस पे click करना है, folder click करेंगे, तो यहाँ पे A, B, C, या कोई भी नाम आप folder का create कर सकते हैं, और उसको create कर सकते हैं, folder create करने के बाद, आप इस file को या किसी भी file को उस folder में shift करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको उस file को select करना है, और, sorry, tap and hold करके रखना है, यहाँ पे आपको उपर move का option मिलेगा, move, and यहाँ पे हम select कर जाते हैं folder, और move, तो अभी जो हमारी file भाहर थी, सीथा direct drive में show हो रही थी, वो अब हमारे folder के अंदर चली गई है, और directly हम इस folder के अंदर भी same, उसी procedure से plus पे click करके upload पे जाके, किसी भी file को यहाँ पे direct save भी कर सकते हैं, इसके लावा जैसे कि आपने यह file upload करी है, यह आप अपने friends and family के साथ share भी कर सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पे three dot में, file की name के आगे three dots show हो रह है, यहाँ पे आप अपने friends ये family की email address एंटर कर सकते हैं, उसके लावा उसके आगे एक pen बनावा आ रहा है, यह कह सकते है pencil बने भी आ रही है, जिस पे हम click करेंगे तो हम जिसके साथ यह file share कर रहे हैं, उसको क्या access देना चाहते हैं, हम file का यहाँ पे select कर सकते हैं, तो जिसस share करें हैं, सिर्फ वो ही इसको access कर सकते हैं, और यह file आपको नीचे bottom shared files में भी show हैंगे, इसके लाव अगर आप कोई file, ऐसी file का link अपने friends ये family के साथ share करते हैं, तो जिसके पास भी link जाएगा, वो सब उस file को access कर सकते हैं, उसके लिए आपको यहीं दुबारा से three dots पे जान link कर सकते हैं, और whatsapp के तुरू या किसी भी social media platform या जैसे भी आप हमने friends के साथ interact करते हैं, वहां से इस link को share करेंगे, तो वो आपकी file को access कर पाएंगे, इसके लावा यहाँ पर एक और option मिलता है, यह जो file है, कहीं आप ऐसी जगह में जाते हैं, जहाँ पर net का issue रहता है और आप इसको online नहीं देख पाते हैं, तो आप इसको offline भी download करके रख सकते हैं, मतलब कि यहाँ पर option है make available offline, तो यह आपको select कर लेना है, make available offline, तो यह file आपकी download होके mobile में save हो जाएगी, और आप इसको without internet भी access कर सकते हैं, इसके लावा आप इसको rename भी कर सकते हैं, file को move कर सकते हैं print करना चाहें, तो अपने printer से इसको mobile को connect करके आप इसको direct print भी कर सकते हैं, इसके लावा आप इसको shortcut भी create कर सकते हैं, add home screen पे आप click करेंगे, तो इस file का direct shortcut आपके home screen में आ जाएगा, इस तरीके से आप अपने files को यहाँ पे save कर सकते हैं, I hope यह video आपके लिए helpful हो, पसंद र पस्टम आए, तो सब्सक्राइब करना मत बोलिएगा, जल्दी मिलते हैं, एक और ऐसी ही useful वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay home, stay safe, jain, जै भारत